Hello students, welcome to my YouTube channel and today we are going to discuss about class 10 mathematics worksheet number 33, जो आपकी 18 September की worksheet है, इसके अंदर हम trigonometric ratios की बात करेंगे और वो हम करेंगे 30 degree, 45 degree और 60 degree में, ठीक है? तो सबसे पहले आपने अपने आप ये काम करना है, sin A, cos A, हम दो लगातार worksheet में इनको discuss कर चुके हैं, आप ये करोगे, उसमें देखो, can we find the values of different trigonometric ratios, क्या हम different trigonometric ratios की value निकाल सकते हैं? Let us try, तो try करते हैं, आपको एक ये triangle दिया है, इसमें A, B, C आपको फिर 1, A दिया हुआ है, और A, C जो है, ठीक है, वो आपको कितना दिया हुआ है, under root 2 A दिया हुआ है, आपने sin 45 degree निकालना है, तो एक formula गराया था मैंने, पंडित बद्री परशादवाला, ठीक है, उसको remember कीजिए, उसको याद कीजिए, यह था sin, cos और tangent, sin 45 degree क्या बनेगा, sin 45 degree ये हुगए आपका perpendicular, ये hypotenuse और ये base, ठीक है, तो P बटा H बनता है, P कोन है, यहाँ पर BC, और H कोन है, AC, तो BC बटा AC, BC आपको A दिया हुआ और AC आपको A under root 2 दिया हुआ, तो आपका answer आएगा, 1 by root 2, ठीक है, उसके बाद, next आपको दिया हुआ है, cos 45 degree, cos 45 होता है, B by H, B क्या है आपका, AB, और H कोन है, AC, तो AB बटा AC, that is A by A under root 2, ठीक है, तो वो बन गया, 1 by root 2, 1045, that is B by P, P by B, sorry, तो P क्या है, BC और B क्या है, AB, तो BC बटा AB, that is A बटा A, which is 1, अब को सीकेंट निकालना है, तो साइन का उल्टा करदो, साइन का उल्टा करोगे, तो क्या आएगा, under root 2, और वैसे ही सीकेंट हमने निकालना है, तो cos का उल्टा करदो, वो भी under root 2 आएगा, और cot engine निकालने को तो 10 का उल्टा करदो, वो तो 1 का 1 ही रहेगा, ठीक है, अब ऐसे ही हमने निकालने हैं, अगले question में 60 degree, और 30 degree, दो एंगल हमें दियो है, आप red वाला ये जो red triangle आपको दिया हुआ है, ये use करोगे, ठीक है, वही पंडित बद्री परशाद वाला formula लगाना वही सारा कुछ करना है, देखो, जब 60 degree लोग है, तो इसके सामने वाली line, that is ad upon bd, लिखा, ठीक है, फिर cos में क्या हो जाता है, bd upon ab, bd upon ab, ठीक है, फिर क्या होगा, sin by cos कर दो, तो भी आपका tangent आजेगा, चाहे आप ad upon bd कर दो, तो भी आपका answer आजेगा, ठीक है, ये हो ग under root 3, और ab आएगा a, ठीक है, ab जो है, वो 2a दिया हुआ, तो a से a cancel हो गया, under root 3 by 2 बनेगा, ठीक है, तो ये 3 by 2 लिखा हुआ न, ये 2 इस a के साथ नीचे आएगा, उके, उसके बाद में 30 degree जब आप निकालोगे, तो sign में सबसे पहले आएगा bd, इसके सामने कोन है, bd upon ab, जब cos निकालोगे, तो आएगा ad, बटा ab, और जब tan निकालोगे, तो bd upon ad, फिर बिल्कुल उल्टा कर देना, आपके पास cosecant, secant और cotangent आजेंगे, ठीक है, उसके बाद में है example number 1, आपने table देखना है, ये वाला, blue वाला, ये आपके NCRT की book में भी दिया हुआ है, इस table को देखके आपने बताना है कि जो आपको दिया हुआ है, वो true है या false है, तो sin 90 degree, cos 60 degree के बराबर है, ये पड़ा sin 90 degree, 1, और ये रहा cos 60 degree, 1 by 2, क्या ये दोनों बराबर है, बिल्कुल नहीं, तो ये है, false है, ठीक है, find the value of x, x की value निकाल लिए, तो आगे हमारे पास sin 30 degree is equal to x by 10, ठीक है, x की value आगे 5, आप बोलोगे कि ऐसा क्यों किया, sin नहीं क्यों लिया, बाकी क्यों नहीं लिये, तो उसका एक reason है बेटा, देखो, जब भी हमें कोई चीज दी होती है, जो हमें given होता, उसके with respect to हम formula लगाते हैं, तो जब हम पनित बदरी परशाद की बात करते हैं, ठ sin, cos और tangent की बात करें, हमें दिया हुए h और p, तो h और p किसमें आ रहे हैं, sin में, इसलिए हमने sin यूज किया और cos और tangent नहीं यूज किया, ठीक है, अगर आपको cos और tangent यूज करना है, तो पहले पाइथागोरस लगा के base निकाल लो, उसके बाद में जो मर्जी यूज करो, पर उतना पंगा क्यों करना है, जब इससे answer आ रहा है, ठीक है, उसके बाद में हमारे पास है, example number 3, example number 3 में आपने first के अंदर बहुत ज़्यादा fade है, तो मैं लिख देती हूँ, आपने निकालना है sin 30 degree, ठीक है, उसके multiply cos 10 45 degree, plus 10 30 degree, और sin 60 degree, ठीक है, यह आपने निकालना है, टेबल में से देखिए, sin 30 degree है, 1 by 2 होता है, cos 45 degree 1 होता है, तो 1 by 2 into 1 is 1 by 2, फिर है, tan 30 degree, tan 30 degree is under root 3, tan 30 degree under root 3, पता नहीं हिनोंने क्या किया है, और sin 60 degree is under root 3 by 2, ठीक है, यह कुछ नहीं है बेटा, यह गलत दिया हुआ है, ठीक है, यह गलत है इसमें, तो under root 3 by 2, तो अब यहाँ पर देखो क्या बना हमारे पास, under root 3, under root 3, क्या कर रहे हैं, यह मिरको, tan 30 degree is, 1 by root 3 है, ठीक है, 1 by root 3 है, यहाँ पर यह गलत लिखा है, इनोंने, यह आएगा, 1 by root 3, multiply under root 3 by 2, यह आएगा, ठीक है, clear, तो अब देखो, under root 3 से under root 3 गया, 1 by 2 बचा, 1 by 2 पहले था, तो 1 आगया, ठ उसके बाद में है, अगले में निकालना है, cos 30 degree, sin 45 degree, ठीक है, plus sin 30 degree, और tangent 60 degree, 30 degree, sorry, तो cos 30 degree लेना है, आपने, that is under root 3 by 2, sin 45 degree, यह भी, इनको क्या हो चुक है, मतलब इनोंने पता क्या किया है, उपर निच्छ, multiply करके लिए, आपने क्यों हो इतना पंगा करना, टेबल में इस जो है, वो देखो और निकाल के लिख दो, अब cos 45 degree, 1 by root 2 बनेगा, ठीक है, और cos 30 degree क्या बन रहे है, under root 3 by 2, multiply by 1 by root 2, क्यों है, ऐसे ही पंगे करने हैं, ठीक है, यह हो गया, plus sin 30 degree क्या होता है, 1 by 2, और tan 30 degree देखो, यहाँ से 1 by root 3, यही होता है, तो सीथा ही multiply कर दो न, 2, under root, हमारे पास आ गया, under root 3 by 2 root 3, 2, sorry, ठीक है, plus 1 by 2, under root 3, बस यही तो करने है, ठीक है, अब इसको solve कर लो, clear हो गया, इसको अब solve कर लो, अगर आपको फिर भी है, तो इसको under root 2 से multiply कर दो, base और दोनों को इधर under root 3 से multiply कर दो, कोई problem नहीं है बेटा, इसको सिधा भी कर सकते हो, आप, ऐसे करना है तो ऐसे कर लो, ठीक है, उसके बाद में बात करते हैं, first question की, first question है, right, true and false, क्या sin 30 degree, cos 30 degree के बराबर होता है, यहाँ से देखिए, sin 30 degree, हमारा है 1 by 2, और cos, sin 60 degree, sorry, under root 3 by 2 और cos 30 degrees, under root 3 by 2, तो यह तो हमारा true है, sin 45, cos 45, दोनों 1 by under root 2 होते हैं, यह भी हमारा true है, ठीक है, अब tan 60 degree, tan 60 degree है, हमारे पास under root 3, और tan quote 60 degree है, 1 by under root 3, तो यह क्या हो गया, false, और अगला भी क्या होगा, false होगा, ठीक है, उसके बाद में बचे हुए दो questions को discuss कर लेते हैं, चलत angle at B, कोई एक triangle है, A, B, C, जो B के उपर right angle है, A, B आपको 5 cm दी है, angle A, C, B जो है, वो आपको 30 degree दीया हुए, determine the lens of side B, C and A, C, तो B, C और A, C निकालने हैं, तो अब आपने यह देखने हैं, कि क्या आपको दिया हुआ, उसके हिसाब से हम लेके चलेंगे, ठीक है, सबसे पहले B, C बन गया, ठीक है, चाहिए, आप perpendicular वाला case लेलो, पंडित बदरी परशाद वाला उससे भी हो जेगा, तो sin 30 degree अभी अभी हमने टेबल में देखा होता, 1 by under root 3, और A, B, हमें 5 दिया, तो यह बन जेगा, 5 by B, C, बन गया, अब 5 by B, C बन गया, उसके बाद में देखो, 1 by under root 3 is equal to 5 by B, C, इसका cross multiply कर दो, B, C आया, 5 under root 3 cm, ठीक है, वैसे ही sin C निकालेंगे, तो C के opposite, side opposite to angle C, कौन है, A, B, और hypotenuse कौन है, A, C, clear हो गया, तो sin 30 degree कितना होता है, 1 by 2, तो 5 upon A, C, A, C कितना आ गया, 10 cm तो यह हमारा answer आ गया, ठीक है, clear हो गया, यहां से, उसके बाद में बा एक triangle दिया हुए, ठीक है, right angle triangle ही है, यह जो side है, उसकी under root 2X है, यह X है, यह X है, A, B, C, ऐसा कुछ आपको triangle दिया है, आपको A, C, sorry कुछ थोड़ा सा मैंने उल्टा लिख दिया है, यह आपका ऐसे बनेगा, ठीक है, this is under root 2X, अगर यह A, C और B है, ठीक है, तो A, C आपको under root 2X दी हुई है, A, B आपको X दी हुई है, और B, C आपको X दी हुई है, यह है आपका P perpendicular, यह है आपका B, X, और यह है आपका H याने की hypotenuse, तो sine 45 degree क्या होता है, P बटा H, P कौन है, X, ठीक है, H कौन है, under root 2X, और sine 45 कितना होता है, 1 by root 2, ठीक है, 1 by root 2 होता है न यहाँ पे, त attach करो, X बटा under root 2, तो X से X cancel हुआ, फिर under root 1 by root 2 आगया, ठीक है, वैसे 10 निकाल लेंगे, तो P by B होता है, X से X कटेगा, 10 45 degree 1 होता है, पीछे देख लेना, यही होता है, ठीक है, को secant 45 degree निकालना, तो 1 upon sine 45 कर दिया, यानि कि H by P, under root 2X by X, X से X cancel हुआ, under root 2 answer आगया, ठीक है, similarly second भी क्या आएगा, under root 2, और cot theta भी जो है, वो क्या आएगा, 1 आएगा, क्योंकि 1 का 10 क्या था, 1, 1 by 1 बनिया, 1 by 1 को क्या लिख सकते है, 1 ही तो लिखते है, ठीक है, सो यह होगे हमारे दोनों question, this is our second question, ठीक है, यह हमारा second question, third question है, सोरी, और यह है हमारा second वाला question, ठीक है, second question का answer, first मैंने आपको worksheet पे करा दिया, इसी के साथ हमारी worksheet यहाँ पर कतम होती है,